Nashik में दर्दनाक हादसा, जाकिर हुसैन अस्पताल के ऑक्सीजन लीक होने के कारण चौबीस लोगों ने तोड़ा दम, वहीं पैंतीस की हालत गंभीर। मुख्यमंत्री Uddhav thackeray ने नासिक में हुए घटने पर जताया दुख, कहा इस घटने से सदमे में है पूरा राज्य। मुख्यमंत्री ने किया मुआवजे का ऐलान, नासिक ऑक्सीजन लीकेज दुर्घटना में मृतकों के परिवारों को मिलेगा पांच लाख रुपए का मुआवजा। नासिक के अस्पताल में हुए ऑक्सीजन लीकेज मामले की होगी उच्च स्तरीय जांच, मुख्यमंत्री ने दिए जांच के आदेश। ऑक्सीजन लीकेज के दौरान एक सौ बहत्तर लोग थे ऑक्सीजन पर और वहीं सड़सठ लोग वेंटिलेटर पर थे। ऑक्सीजन सिलेंडर के इंतजार में एक मरीज ने अस्पताल के सीढ़ियों पर ही तोड़ा दम। महाराष्ट्र में ब्रेक the chain अब और होगा कड़क, स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने महाराष्ट्र में संपूर्ण Lockdown से किया इनकार। महाराष्ट्र Lockdown के दौरान पूरी तरह से नहीं बंद होगा जिला बंदी, राजेश टोपे ने कहा सौ प्रतिशत नहीं होगी जिला बंद। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा Lockdown के दौरान नहीं बंद होगी LOCAL TRAIN और बसें, हालांकि सार्वजनिक ट्रांसपोर्ट पर कुछ पाबंदियां जरूर लगाए जा सकते हैं। मुंबई में दिखा कड़क पाबंदियों का असर, सुबह ग्यारह बजे के बाद मेडिकल को छोड़कर सभी दुकानें दिखी बंद। कल मुख्यमंत्री Uddhav thackeray जाएंगे नासिक, जाकिर हुसैन अस्पताल का लेंगे जायजा, ऑक्सीजन लीकेज से हुई थी चौबीस लोगों की मौत। मुंबई के अस्पतालों में बेड्स की कमी को देखते हुए मलाड में बनेगा दो हज़ार बेड का jumbo Covid centre. Nashik oxygen leakage दुर्घटना पर मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने जताया दुख और ट्वीट कर कहा कि दुर्घटना के लिए जिम्मेदार लोगों पर की जाए सख्त कार्रवाई। नासिक में हुए ऑक्सीजन लीकेज घटना पर शरद पवार ने जताया दुख, कहा इस घटना में आरोग्य सेवा को किया चैलेंज, वहीं मृतकों को दी श्रद्धांजलि। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने नासिक में हुए दुर्घटना को बताया दर्दनाक हादसा, वहीं घटने की जांच की मांग की। मुंबई में बीते चौबीस घंटों में कोरोना के सात हजार छह सौ चौरासी नए मामले आए सामने, वहीं एक्टिव मरीजों की संख्या चौरासी हजार सात सौ तिरालीस तक पहुंची। मुंबई में आज कोरोना से बासठ लोगों ने गंवाई अपनी जान, वहीं मुंबई में मौत का आंकड़ा बारह हजार पांच सौ एक हुआ।
मुंबई में बीते चौबीस घंटों में कोरोना से छह हजार सात सौ नब्बे मरीज ठीक होकर अपने घर पहुंचे। अब तक कुल कोरोना के पांच लाख तीन हजार तिरपन मरीज हो चुके हैं ठीक। उत्तर मुंबई सांसद गोपाल शेट्टी और विधायक किरीट सोमैया बी एम सी के वार्ड ऑफिस के सामने बैठे धरने पर। पचास कोरोना मरीजों के लिए बनाया गया था कोविड अस्पताल, बी एम सी ने रद्द की मान्यता। बोरीवली पश्चिम के पावन धाम ने गोपाल शेट्टी ने बनाया मरीजों के लिए पचास कोविड बेड का बनाया था अस्पताल। बी एम सी ने पहले दी थी मान्यता, लेकिन अब किया रद्द। पावन धाम कोविड सेंटर की मान्यता रद्द करने पर बोले अतुल भातखलकर, हम जनता के लिए कुछ करना चाहते हैं, लेकिन उद्धव सरकार रोक रही है, लोगों की हाय लगेगी ठाकरे सरकार को। महाराष्ट्र में बीते चौबीस घंटों में कोरोना के सड़सठ हजार छह सौ अड़सठ नए मामले आए सामने। वहीं बीते चौबीस घंटों में पांच सौ अड़सठ लोगों ने गंवाई अपनी जान। दक्षिण मुंबई के एक कोविड केयर सेंटर में कोरोना संक्रमित मरीज ने चाकू से किया नर्स पर हमला। आरोपी के खिलाफ विभिन्न धाराओं के साथ मलाबार पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज। वाशी में जगह जगह पुलिस की नाकेबंदी, बिना कारण घर से निकलने वाले पर पुलिस कर रही है कार्यवाही। पाबंदियों के बावजूद मुंबई के दादर सब्जी मार्केट में दिखी भारी भीड़। वहीं सड़कों पर धंधा लगाने वालों ने सरकार के पाबंदियों को मानने से किया इनकार। बॉलीवुड सेलिब्रिटीज की वैनिटी वैन को इस्तेमाल करेगी मुंबई पुलिस। फील्ड ड्यूटी के दौरान महिला पुलिसकर्मियों को मिलेगी राहत।